नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
हेलो एवरीवन, जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं कि हम बायोमोलिक्यूल को कंप्लीट कर चुके हैं, यानी कि जिसको हम कहते हैं जैव अणु, वो वाला चैप्टर यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। आज उसकी आखिरी वीडियो के ऊपर हम यहाँ पर चर्चा करने वाले हैं कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन को, जिनको हम देखेंगे कि किस प्रकार से उनके आंसर लिखे जाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन यहाँ पर हमारे पास कुछ इस प्रकार से है कि प्रोटीन के संदर्भ में निम्नलिखित को परिभाषित करिए। और सबसे पहला जो हमारे पास ऑप्शन दे रखा है वो दे रखा है पेप्टाइड बॉन्ड क्या होता है, ये हमने यहाँ पर जानना है कि पेप्टाइड बॉन्ड क्या होता है। दूसरा हम यहाँ पर देखेंगे कि प्राथमिक संरचना क्या होती है, वो हम देखेंगे यहाँ पर प्रोटीन के लिए। और तीसरा यहाँ पर दे रखा है कि विकृतीकरण क्या होता है, यानी कि जिसको हम कहते हैं डिनेचुरेशन। इनको हम बारी बारी से यहाँ पर समझते हैं। और क्या होता है प्राथमिक संरचना ऑफ प्रोटीन, यानी कि प्राइमरी स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन को भी हम यहाँ पर समझेंगे। लास्ट में हम समझेंगे कि विकृतीकरण क्या होता है। तो चलिए शुरू करते हैं पेप्टाइड बॉन्ड। तो जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं कि जब हम पेप्टाइड बॉन्ड के ऊपर डिस्कस कर रहे थे तो हमने सबसे पहले क्या किया था, उसको समझने के लिए हमने यहाँ पर एक प्रोटीन लिया था। लाइक मैं यहाँ पर ले लेता हूँ ग्लाइसिन, यानी कि ग्लाइसिन की एक यूनिट ले लेता हूँ। ग्लाइसिन को कुछ इस प्रकार से हम लेते हैं एन एच टू, यहाँ पर होता है सी एच टू, यही होता है केमिकल फार्मूला ऑफ ग्लाइसिन। और यहाँ पर लगा रहता है, यहाँ पर तो कुछ नहीं होगा। यही क्या होता है हमारा, यही होता है ग्लाइसिन। यानी कि अगर मैं यहाँ पर इसको लिखना चाहूँ तो लिख सकते हैं कि ये क्या होता है, ये होता है ग्लाइसिन। और एक और यूनिट हम यहाँ पर लेना चाहेंगे एलानिन की। और एलानिन क्या होता है, यानी कि एलानिन का जो रासायनिक सूत्र होता है वो कुछ इस प्रकार से होता है। यहाँ पर मैं ले लूंगा एन एच, यहाँ पर हो जाएगा सी एच, और इसके साथ लगा होगा एक सी एच थ्री, और यहाँ पर कार्बोनिल समूह यानी कि सी डबल ओ एच। अब जो हमारे पास यहाँ पर उत्पाद मिलता है वो हमारे पास कुछ इस प्रकार से मिलता है। मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ कि हमारे पास जो नया उत्पाद मिलेगा वो यहाँ पर मिलेगा एन एच टू, यहाँ पर हो जाएगा सी एच टू, यहाँ पर सी ओ और यहाँ पर एन एच, यहाँ पर सी एच, इसके साथ यहाँ पर जुड़ा है सी एच थ्री और यहाँ पर हो जाएगा सी डबल ओ एच। ये हमारे पास क्या है, ये हमारे पास निकल कर आता है यहाँ पर फाइनल उत्पाद, जो कि कुछ इस प्रकार से है। तो अब आप यहाँ पर सोच रहे होंगे कि यहाँ पर हुआ क्या है, तो मैं आपको बता दूं, जो बच्चे यहाँ पर हमारी लेक्चर वीडियो को देख कर आ रहे हैं उनको तो पता होगा कि पेप्टाइड बॉन्ड क्या होता है, लेकिन कुछ बच्चे ऐसे होंगे जो डायरेक्ट यहाँ पर क्वेश्चन आंसर वाली वीडियो देख रहे होंगे, तो उनके लिए मैं बता दूं यहाँ पर होता क्या है और किसको हम पेप्टाइड बॉन्ड कहते हैं। तो यहाँ पर क्या होगा, इसको मैं कुछ इस प्रकार से दर्शा लेता हूँ कि जो नाइट्रोजन के साथ हाइड्रोजन लगे हुए हैं, एक यहाँ पर मैं इसको दर्शा देता हूँ इस तरफ और एक यहाँ पर मैं ऐसे ही दर्शा लेता हूँ। अब यहाँ पर होता क्या है कि ये जो हमारे पास OH है, यानी कि ग्लाइसिन का जो OH है और जो यहाँ पर H है एलानिन का, ये दोनों निकल जाते हैं यहाँ पर वाटर के रूप में बाहर, यानी कि H2O यहाँ से बाहर निकल जाता है। और यहाँ पर CO, जो ये वाला CO लगा हुआ है, ये वाला जो मैं यहाँ पर आपको बताने जा रहा हूँ, ये वाला, इनके और इस NH के मध्य बन जाता है बॉन्ड, जो कि आप यहाँ पर भी देख पा रहे होंगे, इनके मध्य यहाँ पर बॉन्डिंग हो रही है, जो कि हमारे पास ये वाला बॉन्ड दिख रहा है, ये वाला बॉन्ड, ये जो है ये वाला बॉन्ड, इसी को क्या कहते हैं हम, इसी को कहते हैं हम पेप्टाइड बॉन्ड, यानी कि पेप्टाइड बंध हम इसी को कहते हैं। तो अब आपको पता चल गया होगा कि पेप्टाइड बंध क्या होता है और उसको किस तरह से डिफाइन किया जाता है। तो आप यहाँ पर इसको किस तरह से डिफाइन करेंगे, जब दो या दो से अधिक प्रोटीन एक साथ मिलते हैं और उनके बीच में जो आबंधन होता है उसी आबंध को हम क्या कहते हैं, पेप्टाइड बॉन्ड कहते हैं। या फिर आप यूं मान लीजिए कि प्रोटीन की जो आपस में यूनिट जुड़ती है वो पेप्टाइड बॉन्ड के माध्यम से जुड़ती है, ये हम यहाँ पर जान चुके हैं। चलिए अब बात करते हैं प्राथमिक संरचना के ऊपर, जो कि हम देख रहे हैं प्रोटीन के लिए। अब हमें यहाँ पर ये तो जानकारी है कि प्रोटीन में एक अथवा अनेक पॉलीपेप्टाइड श्रृंखलाएं उपस्थित होती है, ये तो हम जानते हैं, या फिर हो सकती है। किसी प्रोटीन के प्रत्येक पॉलीपेप्टाइड में अमीनो एसिड एक विशिष्ट क्रम में जुड़ा होता है, यानी कि हमारे पास जो प्राइमरी स्ट्रक्चर होता है वो कुछ इस प्रकार से होता है, जो हम यहाँ पर कलरिंग यूज कर रहे हैं ये हम अमीनो एसिड के लिए यूज कर रहे हैं, यानी कि जो अमीनो अम्ल है वो यहाँ पर अलग-अलग अमीनो एसिड के लिए अलग-अलग कलर का यहाँ पर हम इस्तेमाल कर रहे हैं, जो कि मैं यहाँ पर इस प्रकार से दिखा रहा हूँ। जब हमारे पास अल्फा अमीनो एसिड, यानी कि जो अलग-अलग अल्फा अमीनो एसिड होते हैं वो जब एक सीधी श्रृंखला के रूप में जुड़ते हैं, यानी कि कुछ इस प्रकार से जुड़े रहते हैं, जो कि मैं यहाँ पर आपको दर्शा रहा हूँ, उसी स्ट्रक्चर को हम क्या कहते हैं, प्राइमरी स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन, यानी कि जो हमारे पास ये वाला स्ट्रक्चर है यही हमारा क्या होता है, प्राइमरी स्ट्रक्चर होता है। आप चाहो तो इसको इस तरफ भी दिखा सकते हैं, जैसे हमारी एक सीधी रेखा होती है, अगर इसको इसमें भी डालेंगे तब भी यहाँ पर इसी प्रकार का स्ट्रक्चर यहाँ हमें देखने को मिलेगा, यानी कि कुछ इस प्रकार से रहेगा। यहाँ पर हमारे पास जो अमीनो एसिड हैं वो यहाँ पर सीधी रेखा में जुड़े होंगे कुछ इस प्रकार से। अगर आप इस तरह से दिखाएं तो इस तरह से दिखा सकते हैं।
या आप यहाँ पर इस प्रकार से दिखाएं तब भी यहाँ पर दोनों चीजें यहाँ पर सेम निकल कर आती है। और अगर यहाँ पर इसको परिभाषित करना हो तो आप इस प्रकार से कर सकते हैं कि प्रोटीन में एक अथवा अनेक पॉलीपेप्टाइड श्रृंखलाएं उपस्थित हो सकती है, जो कि यहाँ पर आपको दिखाई भी गई है। ये जो अलग-अलग कलर है ये अलग-अलग अमीनो एसिड को यहाँ पर शो कर रहे हैं, यानी कि ये ए अमीनो है, ये बी है, ये सी है, ये डी है, ये अलग-अलग अमीनो एसिड हैं जो आपस में पॉलीपेप्टाइड बॉन्ड द्वारा जुड़े हुए हैं और एक क्या बना रहे हैं, प्राथमिक संरचना बना रहे हैं प्रोटीन की। तो किसी प्रोटीन के प्रत्येक पॉलीपेप्टाइड में अमीनो एसिड का एक विशिष्ट क्रम जुड़ा होता है। अमीनो एसिड का यह विशिष्ट क्रम ही क्या कहलाता है, प्रोटीन की प्राथमिक संरचना कहलाती है। ये आप यहाँ पर समझ गए होंगे। चलिए आगे हम बात करते हैं कि विकृतीकरण क्या होता है। तो जैसा कि आपको पता है कि जो हमारे पास प्रोटीन होता है वो डबल हेलिक्स स्ट्रक्चर में मिलता है, यानी कि वो ग्लोब्यूल प्रोटीन की तरह होता है। कुछ मैं इस प्रकार से यहाँ पर एक रफ आइडिया आपको दे देता हूँ। हमारे पास जो प्रोटीन का स्ट्रक्चर होता है वो कुछ इस प्रकार से रहता है आपस में जुड़ा हुआ, या फिर आप इसके बाहर से कुछ और भी जोड़ सकते हैं, यानी कि कुछ एक गुच्छे टाइप से बना रहता है प्रोटीन का जो स्ट्रक्चर होता है। और यहाँ पर मैंने एक चीज आपको बताई थी जब हम लेक्चर के ऊपर डिस्कस कर रहे थे कि अगर यहाँ पर प्राकृत प्रोटीन यानी कि जो हमारे पास नेटिव प्रोटीन होता है जो थ्री डी स्ट्रक्चर में होता है, मान लो अगर ये थ्री डी स्ट्रक्चर है प्रोटीन का यानी कि नेटिव प्रोटीन है, अगर इसमें भौतिक परिवर्तन या फिर रासायनिक परिवर्तन किए जाते हैं तो इनके बीच में जो हाइड्रोजन बॉन्डिंग है यानी कि जो वन हेलिक्स और टू हेलिक्स आपस में जुड़े हुए हैं, इनके मध्य क्या होता है, हाइड्रोजन बॉन्ड होता है। तो जैसे अगर इनमें भौतिक परिवर्तन किया जाए, अगर मैं यहाँ पर इसका ताप बढ़ा दूं, हो सकता है मैं यहाँ पर इसमें पीएच बढ़ा दूं, इस प्रकार की घटनाएं जब हम करते हैं किसी नेटिव प्रोटीन के अंदर तो वो क्या करता है, अपने हाइड्रोजन बॉन्ड में डिस्टर्बेंस ला देता है, यानी कि वो क्या होता है, डबल स्टैंडर्ड से सिंगल स्टैंडर्ड में टूट जाता है, यानी कि कुछ इस प्रकार से हमारे पास होता है। यहाँ पर जो लगे होते हैं ये इस प्रकार से होते हैं, ठीक है, इस प्रकार से टूट जाता है, ये भी अलग हो जाता है। यहाँ पर हमारे पास इस प्रकार का स्ट्रक्चर मिलता है जो कि आपस में अलग-अलग टूट जाते हैं, जिससे क्या होता है, वो अपनी बायोलॉजिकल एक्टिविटीज को खो देता है। यानी कि हम यहाँ पर प्रोटीन की बात कर रहे हैं तो प्रोटीन यहाँ पर क्या करता है, अपनी बायोलॉजिकल एक्टिविटी को खो देता है, यानी कि जो उसका नेचर होता है उसको वहां पर खो देता है, क्योंकि उसका नेचर तो हमेशा क्या है, एक गुच्छे में रहना है, यानी कि थ्री डी स्ट्रक्चर होता है उसका, जिसमें हमने क्या पढ़ा था, एक पढ़ा था हमने प्राइमरी स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन, फिर पढ़ा था सेकेंडरी स्ट्रक्चर, फिर पढ़ा था टर्सरी स्ट्रक्चर और फिर पढ़ा था यहाँ पर क्वाटरनरी स्ट्रक्चर। और इन तीनों स्ट्रक्चर में आपने देखा होगा यानी कि जो हमारे पास सेकेंडरी, टर्सरी और क्वाटरनरी है, इन्हीं में क्या होता है, थ्री डी स्ट्रक्चर मिलता है प्रोटीन का। बाकी जो हमारा प्राइमरी स्ट्रक्चर होता है वो तो सीधी रेखा में मिलता है, उसमें तो कोई थ्री डी स्ट्रक्चर होता ही नहीं है। तो जो डिस्टर्बेंस देखा जाता है हाइड्रोजन बॉन्डिंग का, वो सिर्फ देखा जाता है सेकेंडरी, टर्सरी और क्वाटरनरी प्रोटीन में। तो यहाँ पर अगर विकृतीकरण को आपको डिफाइन करना हो यानी कि परिभाषित करना हो तो किस प्रकार से करेंगे, तो यहाँ पर इसकी डेफिनेशन कुछ इस प्रकार से निकल कर आती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर लिखा है, जब प्राकृत प्रोटीन में भौतिक परिवर्तन किए जाते हैं तो हाइड्रोजन आबंधों में अव्यस्तता देखने को मिलती है, यानी कि डिस्टर्बेंस देखने को मिलती है, जो हमने अभी समझा है, जिसके कारण प्रोटीन की गोलिका खुल जाती है, यानी कि जो प्रोटीन की गोलिका होती है कुछ थ्री स्ट्रक्चर में रहता है, एवं हेलिक्स क्या होती है, अकुंडलित हो जाती है, यानी कि अलग अलग बन जाती है वो, क्योंकि उनके बीच में हाइड्रोजन बॉन्डिंग टूट जाता है, एवं प्रोटीन अपनी जैविक सक्रियता को खो देता है। और इसी में हमने जो एग्जाम्पल और उदाहरण की हमने बात की थी वो किया था दूध से दही बनना, ये भी क्या है यहाँ पर विकृतीकरण का उदाहरण है, तो आप लिख सकते हैं यहाँ पर। दूसरा हमारे पास उदाहरण था कि जब अंडे को उबाला जाता है तो उसमें क्या है, स्कंदन देखने को मिलता है, यानी कि जो उसकी लेयर होती है बाहर की प्रोटीन की लेयर वो टाइट हो जाती है, तो उस सब का कारण क्या है, उसके पीछे का कारण है विकृतीकरण। तो यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन समाप्त होता है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास कुछ इस प्रकार से है कि अपचायी शर्करा क्या होती है। यहाँ पर हमारे पास दूसरा क्वेश्चन है, और जैसे कि हम लोग डिस्कस कर चुके हैं कि अपचायी शर्करा क्या होता है, तो चलिए यहाँ पर भी देखते हैं कि अपचायी शर्करा किस प्रकार से हम डिफाइन कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो हमारे पास डेफिनेशन निकल कर आती है वो आती है, यदि शर्करा में प्रकारात्मक समूह यानी कि फंक्शनल ग्रुप न हो तो वह शर्करा अपचायी शर्करा कहलाती है। अब यहाँ पर फंक्शनल ग्रुप का क्या मतलब है, तो आपको पता है कि जो हमारे कार्बोहाइड्रेट होते हैं उसमें क्या होता है, एक तो एल्डिहाइडिक समूह होता है जो कि फंक्शनल ग्रुप की तरह कार्य करता है, और एक यहाँ पर क्या होता है, एक होता है कीटोनिक समूह, ये तो आप जानते हैं। अगर हमारे पास ऐसे कंपाउंड है जिनके पास ये दोनों समूह नहीं है तो वो हमारे क्या होते हैं, वो हमारे होते हैं अपचायी शर्करा यानी कि रिड्यूस्ड शुगर। और अगर यहाँ पर इनके उदाहरण की बात करें तो उदाहरण हमारे पास आता है, एक तो आता है माल्टोज। माल्टोज भी क्या है, यहाँ पर एग्जाम्पल होता है अपचायी शर्करा का। और दूसरा हमारे पास जो उदाहरण आता है वो यहाँ पर आता है लैक्टोज। तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं लैक्टोज और माल्टोज क्या होते हैं, यहाँ पर फंक्शनल ग्रुप रहित होते हैं। और दूसरा हमने इसके बारे में चर्चा किया था कि जब यहाँ पर हमारे पास जो कार्बोहाइड्रेट होते हैं अगर उनको फेलिंग रिएजेंट के साथ घोला जाता है तो यहाँ पर मेरे पास फेलिंग रिएजेंट होता है जो हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। तो फेलिंग विलयन के साथ अगर यहाँ पर कार्बोहाइड्रेट को घोला जाता है तब अगर हमारे पास जो रिजल्ट आता है वो अगर यानी कि जो हमारे पास कंपाउंड मिलेगा वो अगर आता है लाल कलर का, यानी कि हम यहाँ पर लिख सकते हैं लाल कलर या फिर लाल रंग में हमारे पास नया कंपाउंड मिलता है। अगर हम यहाँ पर शर्करा का यहाँ पर फेलिंग विलयन के साथ घोलते हैं तब हमारे पास अगर लाल विलयन मिलता है तो उसका अर्थ वहां पर हो जाएगा कि ये जो हमारे पास शर्करा थी जो हमने प्रैक्टिकल में लिया है वो सारी क्या है हमारी, वो है अपचायी शर्करा।
अगर यहाँ पर हम बात करेंगे टॉलिन अभिकर्मक की, इन दोनों को हम अच्छे से डिस्कस कर चुके हैं जब हम इससे पहले वाला चैप्टर पढ़ रहे थे। तो यहाँ पर अगर हम टॉलिन अभिकर्मक के साथ शुगर को घोलते हैं, तब यहाँ पर जो हमारे पास अवक्षेप मिलता है, यानी कि जो हमारे पास नया कंपाउंड है उसका जो कलर मिलेगा, अगर वो कलर कैसा होता है, सिल्वर की तरह होता है, यानी कि चमकदार अगर कोई कंपाउंड हमारे पास मिलता है, तब समझ लेना कि हमारा जो यहाँ पर शुगर था वो कैसा था, वो था अपचायी शुगर। तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं कि अगर धात्विक एजी की तरह कलर आता है जो हमारा सिल्वर होता है, तब यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये भी हमारा क्या होता है, ये भी हमारा होता है अपचायी शुगर। तो इस तरह से भी आप पहचान कर सकते हैं प्रैक्टिकल के अंदर। तो यहाँ पर मैं इसके बारे में एक तथ्यात्मक जानकारी आपको देना चाहूंगा कि सभी मोनोसैकेराइड यानी कि एल्डोज और कीटोज, डाइसैकेराइड सुक्रोज को छोड़कर, यानी कि जो हमारी सुक्रोज होती है उसको छोड़कर सारे जो कार्बोहाइड्रेट होते हैं वो अपचायी शुगर होते हैं। यानी कि यहाँ पर अगर हम अनपचायी शुगर की बात करें तो वो कौन होता है, तो आपको याद रखना है कि सुक्रोज होता है, यानी कि सुक्रोज क्या होता है, अनपचायी शुगर होता है। तो यहाँ पर भी एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर समाप्त होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम यहाँ पर डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास रेशेदार एवं गोलिकाकार प्रोटीन में विभेद करना है, यानी कि अंतर बताना है यहाँ पर fibrous protein and globular protein में। तो जैसे कि हम डिस्कस कर ही चुके हैं, तो आपको यहाँ पर आना चाहिए कि इन दोनों में डिफरेंस क्या है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम रेशेदार प्रोटीन के ऊपर डिस्कस करते हैं। तो हम डिस्कस कर चुके थे कि जब पॉलीपेप्टाइड श्रृंखलाएं समांतर होती हैं तथा हाइड्रोजन डाइसल्फाइड आबंधों द्वारा जुड़ी होती है तो वो क्या होता है, वो हमारी होती है रेशेदार प्रोटीन। तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि किस प्रकार से हमने रेशेदार प्रोटीन को डिफाइन किया है कि जब पॉलीपेप्टाइड श्रृंखलाएं समानांतर होती है तथा हाइड्रोजन एवं डाइसल्फाइड बंधों द्वारा जुड़ी होती है तो वो प्रोटीन क्या होती है हमारी, वो होती है रेशेदार प्रोटीन। दूसरी चीज मैंने इसके बारे में कही थी कि अगर हम इसके यहाँ पर विलेयता की बात करें तो ये क्या होता है, जल में अविलेय होता है। तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं कि ये जल में अविलेय होता है। और तीसरा हमारे पास क्या निकल कर आता है, तीसरा हमारा निकलेगा इसका उदाहरण, यानी कि उदाहरण क्या क्या है इसके। तो मैंने जैसे बताया था कि उदाहरण क्या होता है, जो हमारे पास रेशेदार प्रोटीन होता है उसका जो उदाहरण होता है एक होता है कैरेटिन, यहाँ पर आप लिख सकते हैं कैरेटिन भी क्या है, यहाँ पर उदाहरण होता है किसका, जो हमारी रेशेदार प्रोटीन होती है। दूसरा मैंने कहा था कि जो मायोसिन होती है, मायोसिन भी एक प्रोटीन है जो हमारी मांसपेशियों में मिलती है, ये भी क्या है यहाँ पर रेशेदार प्रोटीन का एग्जाम्पल है। और रेशेदार प्रोटीन में जो कैरेटिन है ये कहाँ मिलता है, तो आप कहेंगे कि बालों के ऊपर मिलता है, यानी कि बालों में क्या होता है, कैरेटिन नामक का प्रोटीन होता है। इसीलिए तो बाल क्या होते हैं, कभी पानी में नहीं घुलते हैं। क्या आपने कभी बालों को पानी के साथ घुलते हुए देखा है? तो आप कहेंगे नहीं। तो इसी वजह से नहीं घुलते हैं क्योंकि उसमें कैरेटिन नामक का प्रोटीन उपस्थित होता है। तो चलिए आगे हम बात करते हैं गोलिकाकार प्रोटीन के ऊपर। तो यहाँ पर गोलिकाकार प्रोटीन को आप कुछ इस प्रकार से डिफाइन कर सकते हैं।
जब पॉलीपेप्टाइड की श्रृंखलाएं कुंडली बनाकर गोलिकाकृति बना लेती है तो वो क्या होती है, गोलिकाकार प्रोटीन होती है। जैसे कि यहाँ पर नाम से आ ही रहा है कि गोलिकाकार प्रोटीन यानी कि गोलाकृति, यानी कि आपस में ऐसे झुंड बनाकर क्या होगी, प्रोटीन आपस में जुड़ी होंगी। इसी को हम क्या कहते हैं, गोलिकाकार प्रोटीन कहते हैं। जबकि यहाँ पर रेशेदार प्रोटीन में जो प्रोटीन होती है वो कुछ इस प्रकार से रहते हैं, इस तरह से रहते हैं रेशों में। जैसे कि आपको पता है कि जो इसके उदाहरण हैं, यानी कि जो इसमें मिलते हैं वो कौन-कौन से मिलते हैं, एक तो ये मिलते हैं बालों में, तो बाल भी आपने देखे होंगे ऐसे रेशों में रहते हैं। या फिर ऊन की बात करें या फिर रेशम की बात करें तो सब क्या होते हैं, वो ऐसे मिलते हैं जैसे कि यहाँ पर लिखा गया है कि रेशेदार प्रोटीन। तो चलिए बात करते हैं गोलिकाकार प्रोटीन के ऊपर। जैसे कि मैं यहाँ पर कह चुका हूँ कि जब पॉलीपेप्टाइड की श्रृंखलाएं कुंडली बनाकर क्या करती है, गोलाकृति बनाती है, तो वही हमारी क्या होती है, गोलिकाकार प्रोटीन होती है। अब यहाँ पर बात करते हैं कि ये जल में विलेय है या फिर जल में अविलेय। तो मैं यहाँ पर क्लियर कर दूं कि ये जो हमारी गोलिकाकार प्रोटीन होती है ये जल के साथ क्या होती है, ये विलेय होती है। अब हम यहाँ पर बात करते हैं इसके उदाहरण के ऊपर, यानी कि गोलिकाकार प्रोटीन के उदाहरण कौन-कौन से हैं। तो हमारे पास सबसे पहला जो उदाहरण निकल कर आता है वो आता है एल्बुमिन, यानी कि जो एल्बुमिन होता है वो क्या होता है, यहाँ पर गोलिकाकार प्रोटीन का उदाहरण होता है। यानी कि अगर इसके स्ट्रक्चर की बात करें तो ऐसा होगा जैसे कि थ्री डी स्ट्रक्चर होता है, ये आपको याद रहेगा। दूसरा हमारे पास यहाँ पर आता है इंसुलिन, यानी कि जो इंसुलिन होती है वो भी क्या होती है, गोलिकाकार प्रोटीन की एक उदाहरण होती है। और इंसुलिन के बारे में क्वेश्चन भी पूछा जाता है। इसका अगर मैं फैक्चुअल इंफॉर्मेशन आपको बताऊं तो ये क्या होता है, इक्यावन एमिनो एसिड से मिलकर बना होता है। जबकि जो हमारे पास प्रोटीन बनाने की जो शर्त है तो वो क्या है, वो यहाँ पर यह है कि अगर सौ से अधिक एमिनो एसिड आपस में मिलते हैं तभी जाकर प्रोटीन का निर्माण होता है। लेकिन एमिनो एसिड के साथ इस प्रकार की कंडीशन नहीं होती है। तो ये एक प्रकार का क्या है, कार्बोहाइड्रेट का यहाँ पर एक एक्सेप्शनल केस है, यानी कि अपवाद है। तो यहाँ पर ये क्वेश्चन भी कंप्लीट होता है। अगर मैं इस क्वेश्चन की यहाँ पर बात करूँ तो ये यहाँ पर हो जाता है बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन। तो मैं यहाँ पर इम्पोर्टेंट का भी मार्क लगा देता हूँ कि ये क्वेश्चन क्या है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण माना जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास डीएनए एवं आरएनए में अंतर बताइए। तो डीएनए एवं आरएनए में दो प्रकार के अंतर देखने को मिलते हैं, यानी कि एक होता है संरचनात्मक अंतर और दूसरा होता है क्रियात्मक अंतर। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर यह बता दूं कि डीएनए एवं आरएनए की फुल फॉर्म क्या होती है, और यहाँ पर मैं साथ में ये भी बता देता हूँ कि यहाँ पर संरचनात्मक अंतर हम देखेंगे, यहाँ पर डीएनए और दूसरा हम क्या देखेंगे यहाँ पर, दूसरा हम देखेंगे यहाँ पर आरएनए, यानी कि इन दोनों का हम यहाँ पर संरचनात्मक अंतर देखेंगे। पहले हम डीएनए का देखेंगे फिर आरएनए का। ठीक इसी प्रकार से यहाँ पर भी होगा क्रियात्मक अंतर में, पहले डीएनए का देखेंगे फिर हम देखेंगे आरएनए का। तो डीएनए की फुल फॉर्म जो होती है वो होती है डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक एसिड। वहीं अगर आरएनए की बात करूं तो आरएनए होता है राइबोज न्यूक्लिक एसिड। तो यहाँ पर मैं लिख लेता हूं सबसे पहले कि हम डीएनए के संरचनात्मक अंतर यानी कि स्ट्रक्चरल डिफरेंसेस के बीच में हम यहाँ पर अंतर करेंगे। तो सबसे पहले संरचनात्मक अंतर में आता है कि इसमें क्या होता है, कौन सी शुगर होती है, आपको अगर याद हो तो इसमें होती है यहाँ पर बीटा डी टू डीऑक्सीराइबोज शर्करा। तो पहला यहाँ पर संरचनात्मक अंतर में हमारे पास आता है ये वाला। दूसरा हम यहाँ पर देखेंगे डीएनए के बारे में। डीएनए में क्षार के रूप में एडेनिन, थाइमिन, साइटोसिन एवं ग्वानिन होता है, ये तो आपको याद होगा, जिसको हम क्या कहते हैं, जिसको हम कहते थे एडेनिन, और यहाँ पर कहते थे हम यहाँ पर इसको थाइमिन, और यहाँ पर साइटोसिन सी और ग्वानिन के लिए कैपिटल जी। ये यहाँ पर क्षार के रूप में उपस्थित होते हैं डीएनए के अंदर। अगर मैं यहाँ पर इसकी बात करूं यानी कि बीटा डी टू डीऑक्सीराइबोज शर्करा मैंने लिखी हुई है, तो यहाँ पर शर्करा कौन सी होती है, पेंटोज शर्करा, ये आपको याद होना चाहिए। चलिए तीसरा अंतर यहाँ पर देख लेते हैं। तीसरे अंतर में यहाँ पर बात आती है डीएनए की संरचनात्मक अंतर में, यह पॉलीन्यूक्लियोटाइड की दोहरी श्रृंखला होती है। जैसा कि आपको याद हो कि डीएनए का स्ट्रक्चर कुछ इस प्रकार से होता है, जिसको हम कहते हैं डबल हेलिक्स स्ट्रक्चर। तो एक यहाँ पर ये वाली श्रृंखला हो गई, एक यहाँ पर ये श्रृंखला हो गई, जब आपस में मिलते हैं तभी तो डीएनए का निर्माण होता है। तो इसीलिए यहाँ पर कहा गया है कि यह पॉलीन्यूक्लियोटाइड की दोहरी श्रृंखला होती है, जिसको हम कहते थे double helix structure of DNA. चलिए आगे बात करते हैं संरचनात्मक अंतर में आरएनए के ऊपर। तो यहाँ पर हम लिख लेते हैं आरएनए का संरचनात्मक अंतर हम यहाँ से डिस्कस करने वाले हैं। जो यहाँ पर पहला अंतर आएगा वो यहाँ पर कुछ इस प्रकार से आएगा कि यहाँ पर उपस्थित पेंटोज शर्करा क्या होती है, बीटा डी राइबोज शर्करा होती है, यानी कि हम यहाँ पर आरएनए की बात कर रहे हैं। ठीक यहाँ पर दूसरा अंतर हम देखेंगे ठीक इसके विपरीत होगा जो हमारा ऊपर लिखा हुआ है। ऊपर हमारे पास क्या लिखा हुआ है, क्षार के रूप में एडेनिन, थाइमिन, साइटोसिन एवं ग्वानिन होता है। लेकिन अगर आपको याद हो कि आरएनए में क्या नहीं होता है, तो आप कहेंगे कि आरएनए में यहाँ पर थाइमिन के स्थान पर क्या होता है, यूरेसिल होता है। तो यहाँ पर संरचनात्मक अंतर में आरएनए में निकल कर आता है कि क्षार के रूप में एडेनिन, यानी कि जिसको हम ए से शो करते हैं, कैपिटल ए से, और ग्वानिन को करते हैं कैपिटल जी से और यहाँ पर साइटोसिन को कैपिटल सी से और यूरेसिल को यहाँ पर करते हैं कैपिटल यू से। ये हमारे पास क्षार के रूप में उपस्थित होते हैं आरएनए के अंदर। और जो तीसरा पॉइंट यहाँ पर निकल के आएगा, ये ये आएगा कि यह पॉलीन्यूक्लियोटाइड की सिंगल श्रृंखला होती है, यानी कि सिंगल चैन स्ट्रक्चर होता है इसका, एकल श्रृंखला जिसको कहेंगे। तो हमारा जो अगला पॉइंट यहाँ पर है, पॉलीन्यूक्लियोटाइड की एकल श्रृंखला होती है जो हमारे पास आरएनए होता है। तो यहाँ पर हमने देखा संरचनात्मक अंतरों को डीएनए और आरएनए के। आगे हम यहाँ पर क्रियात्मक अंतर में सबसे पहले देखेंगे डीएनए के लिए, ठीक है, यानी कि क्रियात्मक अंतर हम देखेंगे सबसे पहले डीएनए का। तो चलिए, जो हमारे पास पहला अंतर निकल कर आता है वो कुछ इस प्रकार से आता है। तो पहला जो डिफरेंस यहाँ पर आता है वो आता है कि डीएनए में प्रतिकरण का विशिष्ट गुण होता है। अब प्रतिकरण को हमने समझा था, प्रतिकरण का मतलब क्या होता है, ये अपनी डुप्लीकेट इमेज बना लेता है, यानी कि डुप्लीकेट होता है प्रतिकरण। या फिर आप यूँ समझ लीजिए कि ये क्या करता है, सेल्फ रेप्लिकेशन करता है। अगर हम इसका एग्जैक्ट मीनिंग देखें तो सेल्फ रेप्लिकेशन किया जाता है डीएनए द्वारा। चलिए, जो हमारे पास यहाँ पर दूसरा पॉइंट निकल कर आता है क्रियात्मक अंतर में, वो यहाँ पर कुछ इस प्रकार से आएगा। इसमें लिखा गया है कि डीएनए में आनुवांशिक सूचनाएँ संग्रहित होती है, यानी कि जितनी भी जेनेटिक इंफॉर्मेशन होती है हमारे शरीर में वो सब कहाँ पर स्टोर होती है, तो आप कहेंगे डीएनए में। तो ये यहाँ पर क्रियात्मक अंतर में डीएनए की कुछ पॉइंट आते हैं। चलिए आगे हम बात करते हैं आरएनए के ऊपर कि आरएनए में क्रियात्मक अंतर क्या-क्या होते हैं, तो उनको हम यहाँ से डिस्कस करने वाले हैं। तो हमारे पास सबसे पहला जो अंतर आता है क्रियात्मक में वो क्या होता है कि आरएनए प्रतिकरण का विशिष्ट गुण नहीं रखता है, यानी कि इसमें सेल्फ रेप्लिकेशन नहीं होता है। ये हमारा यहाँ पर आरएनए का पहला अंतर आता है कि इसमें क्या नहीं होता है, प्रतिकरण का विशिष्ट गुण नहीं होता है। चलिए दूसरा पॉइंट हम यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं कि आरएनए का जो यहाँ पर क्रियात्मक अंतर है वो क्या है। तो यहाँ पर दूसरा पॉइंट आता है कि आरएनए प्रोटीन संश्लेषण करता है, यानी कि हमारी बॉडी में जो प्रोटीन का सिंथेसिस होता है, जो हमारी बॉडी के अंदर ही बनते हैं, वो सब कहाँ निर्मित होते हैं, तो आप कहेंगे वो सारे प्रोटीन कहाँ निर्मित होंगे, वो होते हैं आरएनए के अंदर। तो यहाँ पर हमने देखा संरचनात्मक यानी कि structural difference between RNA and DNA, और दूसरा हमने यहाँ पर देखा क्रियात्मक अंतर यानी कि functional differences between DNA and RNA. तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम यहाँ पर डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास कुछ इस प्रकार से है कि यहाँ पर लिखा हुआ है कि निम्न को समझाइए, और पहला जो हमारे यहाँ पर दिया गया है वो है ओलिगोसैकेराइड, यानी कि ओलिगोसैकेराइड क्या होता है इसको आपको समझाना है यहाँ पर। दूसरा यहाँ पर दे रखा है कि प्रोटीन क्या होता है, इसको भी आपको यहाँ पर समझाना है। तो चलिए सबसे पहले हम यहाँ पर समझाएँगे कि ओलिगोसैकेराइड क्या होता है। तो ओलिगोसैकेराइड को हमने कुछ इस प्रकार से समझा था कि वे कार्बोहाइड्रेट जिनके जल अपघटन से मोनोसैकेराइड की दो से दस तक की इकाइयां प्राप्त होती है, उन्हीं को हम क्या कहते हैं, ओलिगोसैकेराइड कहते हैं।
और यहाँ पर कार्बोहाइड्रेट में जैसे मैं ले लेता हूँ यहाँ पर C twelve H twenty two, यानी कि हम यहाँ पर ले रहे हैं शुगर, और यहाँ पर हो जाएगा ओ इलेवन। और जैसे कि यहाँ पर कहा गया है कि इन दोनों का यहाँ पर क्या कहलाएंगे, यहाँ पर हो जाएगा जल अपघटन। और जल अपघटन होने पर यहाँ पर हमारे पास क्या मिलते हैं, मोनोसैकेराइड की दो या दो से अधिक इकाइयां प्राप्त होती है। लेकिन यहाँ पर अगर हम शुगर का यहाँ पर क्या करते हैं, जल अपघटन करते हैं, तो हमारे पास मोनोसैकेराइड के रूप में यहाँ पर मिलता है एक तो ग्लूकोज, यानी कि C six H twelve O six, ये हो गया ग्लूकोज। प्लस यहाँ पर क्या मिलता है, एक और यूनिट मिलती है C six H twelve O six, यानी कि दूसरी यूनिट किसकी होती है, दूसरी होती है फ्रक्टोज की यूनिट। ठीक है, ये हमारे पास दो यूनिट प्राप्त होती है जब हमने यहाँ पर क्या किया, हमने यहाँ पर किया शुगर का जल अपघटन। तो यहाँ पर ओलिगोसैकेराइड को आप कुछ इस प्रकार से डिफाइन कर सकते हैं। यहाँ पर लिखा गया है कि वे कार्बोहाइड्रेट जिनके जल अपघटन से मोनोसैकेराइड की दो से दस तक इकाइयां प्राप्त होती है, उन्हीं को हम क्या कहते हैं, उन्हीं को हम यहाँ पर कहते हैं ओलिगोसैकेराइड। और ओलिगोसैकेराइड को अगर आपको क्लासीफाई करना है on the basis of their product, यानी कि अगर यहाँ पर दो प्रोडक्ट मिल रहे हैं तो ये क्या हो जाएगा हमारे पास, ये हमारे पास हो जाएगा यहाँ पर डाइसेकेराइड। अगर तीन मिलते हैं तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ट्राइसेकेराइड। इसी प्रकार से आगे सीक्वेंस बढ़ता रहेगा। तो यहाँ पर हमने जाना कि जो हमारे पास ओलिगोसैकेराइड होता है वो क्या होता है और किस तरह से इसको डिफाइन किया जा सकता है। तो चलिए नेक्स्ट हम यहाँ पर डिस्कस करते हैं कि प्रोटीन क्या होता है। तो यहाँ पर हम प्रोटीन को कुछ इस प्रकार से डिफाइन कर सकते हैं कि उच्च अणुभार वाले नाइट्रोजन युक्त ऐसे जटिल कार्बनिक यौगिक जो जंतुओं तथा वनस्पतियों की जीवित कोशिकाओं में उपस्थित होते हैं, उनको ही हम प्रोटीन कहते हैं। ये तो यहाँ पर डेफिनेशन आई जो आपको बिल्कुल भी समझ में नहीं आई होगी, लेकिन मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा कि प्रोटीन क्या होता है। तो जैसे कि आपको पता है कि प्रोटीन किससे मिलकर बना होता है, तो आप कहेंगे अल्फा अमीनो एसिड से मिलकर बना होता है जो हमारे प्रोटीन होते हैं। ये आपको अगर ध्यान हो कि अल्फा अमीनो अम्ल से मिलकर क्या बनता है, तो ये बनता है यहाँ पर प्रोटीन। लेकिन हमें नहीं पता है कि कितने अल्फा अमीनो एसिड जो होता है वो प्रोटीन का निर्माण करता है। या फिर आप यहाँ पर दूसरी डेफिनेशन के हिसाब से कह सकते हैं कि जो हमारे पास प्रोटीन होता है वो अल्फा अमीनो एसिड का बहुलक होता है। तो यहाँ पर होता कुछ यूं है कि अगर हमारे पास अल्फा अमीनो एसिड सौ से अधिक है या फिर सौ है, तो अगर ये आपस में मिलते हैं तो यहाँ पर जो निर्मित होता है तब हम कहेंगे कि यहाँ पर हुआ है प्रोटीन का निर्माण। यानी कि सौ या सौ से अधिक एमिनो एसिड, वो भी कौन से, अल्फा अमीनो एसिड, क्या बनाते हैं, यहाँ पर बना देते हैं प्रोटीन को।
दूसरी चीज यहाँ पर क्या निकल कर आती है कि 100 अमीनो एसिड तो होने चाहिए, लेकिन उनका जो अणुभार है वो 10,000 यू यानी कि यूनिफाइड मास होना चाहिए, तभी वहां पर हम कहेंगे कि जो हमारे पास निर्मित यौगिक हुआ है वो हमारा क्या है, प्रोटीन है। लेकिन मैंने एक और चीज आपको बताई थी कि जो प्रोटीन होता है उसमें एक एक्सेप्शनल केस भी होता है, यानी कि अपवाद भी होता है, जिसको मैंने कहा था कि वो है हमारा इंसुलिन। यानी कि जो इंसुलिन होता है वो क्या होता है, वो इक्यावन अल्फा अमीनो एसिड से निर्मित होता है। यानी कि आप यहाँ पर लिख सकते हैं इक्यावन अल्फा अमीनो एसिड से निर्मित होता है यहाँ पर जो हमारा क्या होता है, जो हमारा होता है इंसुलिन। तो यहाँ पर आपने लिखा कि अल्फा अमीनो अम्लों से निर्मित होता है, वो भी यहाँ पर कितने अल्फा अमीनो है, वो है यहाँ पर इक्यावन। तो ये था यहाँ पर एक्सेप्शनल केस, कई बार एग्जाम में भी पूछ लिया जाता है, तो आपको याद रखना है कि वैसे तो प्रोटीन होने के लिए इस प्रकार की शर्तें होना जरूरी है कि आपके पास 100 क्या होने चाहिए, अल्फा अमीनो एसिड आपस में पेप्टाइड बॉन्ड से जुड़े होने चाहिए, तभी जाकर वहां पर वो प्रोटीन सिंथेसाइज कर पाएंगे। दूसरी चीज यहाँ पर क्या है कि अगर 100 नहीं है तब आपके पास क्या होना चाहिए, यहाँ पर ये होना चाहिए कि आपका जो मॉलिक्यूलर मास होगा अल्फा अमीनो एसिड का वो 10,000 यूनिफाइड मास से अधिक होना चाहिए या फिर 10,000 होना चाहिए, तभी जाकर प्रोटीन बन सकता है या फिर हम उसको प्रोटीन कह सकते हैं। और दूसरी चीज मैंने यहाँ पर क्या बताई है कि जो इंसुलिन होता है, जो हमारे पास इंसुलिन प्रोटीन है, वो यहाँ पर इक्यावन अल्फा अमीनो एसिड के संयुग्मन से बना हुआ है, जो कि हमारा यहाँ पर होता है अपवाद। तो यहाँ पर हमने देखा कि प्रोटीन क्या होता है, इसको आप डिफाइन भी कर सकते हैं। वैसे तो यहाँ पर इस प्रकार से आप डिफाइन कर सकते हैं जैसे कि मैंने आपको बताया। तो यहाँ पर ये समरी वीडियो समाप्त होता है, मिलेंगे नए टॉपिक में, तब तक के लिए जय हिंद।